Hello everyone, welcome to studybysandeeprohilla. Friends देखिए, HTET 2023 के अंदर जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो बिल्कुल मजबूर हो चुके हैं। हरियाणा बोर्ड जो भिवानी बोर्ड है, शिक्षा बोर्ड, उसने सभी बच्चों को आश्वासन दिया था कि आपके मार्क्स ऐड हो जाएंगे रिजल्ट से पहले। ये आश्वासन लेकर काफ़ी कैंडिडेट उनके पास गए थे और वापस आए तो एक दिन के बाद उन्हें रिजल्ट देखने को मिल गया था। ठीक है, तो ऐसे में जिन कैंडिडेट ने, ठीक है, लैंग्वेज में, अ, जो चीज़ पढ़ी थी, जो सिलेबस उन्होंने दिया था, उससे एग्ज़ाम पैटर्न नहीं बना, एग्ज़ाम के अंदर क्वेश्चन नहीं आए, जिसकी वजह से कैंडिडेट को लॉस हो चुका है बहुत सारा। अब जो आने वाली भर्ती है उनसे बाहर कर दिया गया है बच्चों को, तो उस चीज़ के लिए अब 4 मार्च को आप सभी कैंडिडेट को 4 मार्च सुबह 10 बजे भिवानी शिक्षा बोर्ड में पहुंचकर अपनी अटेंडेंस लगानी है, इन बच्चों का साथ देना है। जब तक सरकार के सामने गैदरिंग नहीं होगी, भीड़ इकट्ठी नहीं होगी, तब तक कोई सोल्यूशन निकलेगा ही नहीं। ठीक है, भाषा के 30 अंक सभी को मिलने चाहिए। ठीक है, इसके लिए हमें गुहार लगानी है भिवानी पहुंच के। पहले स्टेट पेपर पाठ्यक्रम से बाहर दिया गया, फिर क्या किया इन्होंने, 72 मार्क्स वाला कैंडिडेट पास कर दिया। क्या ये भेदभाव नहीं है कि एक कैंडिडेट को जिसके मार्क्स कम थे 72, उसको तो पास कर दिया, जिस कैंडिडेट ने 89 मार्क्स ले रखे हैं वो फेल कर दिया। क्या 89 वाला कम पढ़ा लिखा है, उसको नॉलेज नहीं है, ठीक है, जिसमें कि 72 वाले को इन्होंने 18 नंबर दे के पास कर दिया। अगर सरकार या फिर भिवानी बोर्ड ये चाहता है कि भाई डिबेट हो, बहस हो इस चीज़ के ऊपर, तो सभी के सभी कैंडिडेट तैयार हैं हर एक प्रूफ के साथ। सबसे पहली गलती तो ये की इन्होंने कि जो सिलेबस दिया था, सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे पास एग्ज़ाम आना चाहिए था, लेकिन इन्होंने लैंग्वेज का जो पेडागोजी दी थी, जो भी, अ, पैटर्न दिया था, उसमें से क्वेश्चन पुट आउट ना करके कंप्लीटली उसको आउट ऑफ सिलेबस कर दिया। और उसके बाद ये बोल रहे हैं कि आउट ऑफ सिलेबस नहीं था, सिलेबस में से ही था। तो अगर सिलेबस में से था, पहले भी तो कंटिन्यू HTET होते थे, ठीक है, कोई सिलेबस जारी नहीं किया गया था। अब सिलेबस जारी किया गया, उसके अकॉर्डिंग कैंडिडेट ने तैयारी की। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए ये पहले भी हो चुका है। HTET 2017 पंजाबी की तरह सभी को समान ग्रेस दी जानी चाहिए। ठीक है, अगर समान उनके साथ भी भेदभाव नहीं हुआ था, तो अब दोबारा से भेदभाव क्यों कर रही है सरकार? 2023 कैंडिडेट के जो HTET अभ्यर्थी हैं उनके साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो इसलिए आप सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भिवानी बोर्ड में पहुंचकर सभी कैंडिडेट का साथ दें और भिवानी बोर्ड से डिबेट के लिए तैयार हो जाएं। तो 4 मार्च सुबह 10 बजे आप सभी को पहुंचना है, स्थान दे रखा है भिवानी शिक्षा बोर्ड, ठीक है। तो सभी के सभी कैंडिडेट जिन्होंने HTET पास कर रखा है या जिन्होंने अभी लाइन में लगे हुए हैं कि हमारा लैंग्वेज की वजह से HTET रह चुका है, तो सभी कैंडिडेट को भिवानी बोर्ड पहुंचना है। और ये ऐसा नहीं करना है कि भाई दूसरा कैंडिडेट जा चुका है मैं नहीं जाऊं तो काम चल जाएगा। अगर ऐसी धारणा सभी की रही तो HTET में कुछ नहीं होगा, उनके मार्क्स ऐड नहीं होंगे, ठीक है, उनको पास नहीं किया जाएगा। तो सबसे पहले तो हमें इस मानसिकता को ही चेंज करना है, इस मानसिकता को बदलना है कि दूसरा कैंडिडेट जा रहा है तो काम चल जाएगा, मैं नहीं जाऊंगा तो। अरे ये सभी की लड़ाई है, सभी को एक साथ होकर लड़ना है। तो HTET के लिए सभी कैंडिडेट को 4 मार्च सुबह 10 बजे भिवानी शिक्षा बोर्ड के अंदर पहुंचना ही है, ठीक है। अब दूसरी बात कर लेते हैं कि इन्होंने जो फॉर्मूला लगाया है, किसी को तो 0 मार्क्स दिए हैं, किसी को 18 मार्क्स दे के पास कर दिया है। तो ये फॉर्मूला बहुत गलत है, ठीक है। अब 89 वाला फेल कर दिया इन्होंने, 18 नंबर उसके आए थे। अब इसी फॉर्मूले के अंदर क्या बताया गया है उसकी बात करें एक बार। देखिए इस फॉर्मूले में क्या था, एनईपी 2020 और शिक्षण शास्त्र के अनुसार एक विषय का मूल्यांकन दूसरे विषय से तुलना करके नहीं किया जा सकता। पेपर पाठ्यक्रम के बाहर से होने, इनके सिलेबस बाहर से था, उसका प्रभाव सभी कैंडिडेट पे पड़ा है। तो सभी कैंडिडेट के ऊपर उसका इफेक्ट आया है, तो चुनिंदा लोगों को, ठीक है, लाभ देना, उनको बेनिफिट पहुंचाना, ये बिल्कुल गलत है। ऐसा फॉर्मूला कैसे सही हो सकता है जो कहता है कि भाषा में, लैंग्वेज में 0 अंक लाने वाला बच्चा तो 18-20 अंक ला सकता है, लेकिन 18-20 अंक लाने वाला बच्चा एक अंक भी नहीं ला सकता। तो ये सरासर गलत किया गया है कैंडिडेट के साथ कि 0 जो भी लैंग्वेज के अंदर एक भी मार्क्स नहीं लेके आया उसको तो 18-18 मार्क्स दे के पास कर दिया, लेकिन जो कैंडिडेट लैंग्वेज के अंदर 10 या 12 मार्क्स आ चुके हैं उनको एक मार्क्स भी नहीं दिया गया है। तो ये सरासर नाइंसाफ़ी है कैंडिडेट के साथ, ठीक है, ये भेदभाव किया गया है कैंडिडेट के साथ, तो इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो सभी के सभी कैंडिडेट दोबारा से बता देता हूँ आप सभी को, तो पंचकुला में पहुँचना है सभी ने, सॉरी पंचकुला नहीं, भिवानी शिक्षा बोर्ड में जाना है 4 मार्च सुबह 10 बजे। भिवानी शिक्षा बोर्ड में पहुंचकर अपनी अटेंडेंस लगाएं, कैंडिडेट का साथ दें, ठीक है, तो बहुत बढ़िया अपडेट थी, तो सभी कैंडिडेट को पहुंचना है। और आगे की इन्फॉर्मेशन पाने के लिए वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी कैंडिडेट पहुंचेंगे और कैंडिडेट का साथ देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.